दोस्तों, हमारे ऐसे बहुत से दोस्त मित्र हैं जो हमारे वीडियो को देखते हैं, उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। और ये देखिए दोस्तों, ये परवल का पेड़ है। हमारे शहरी क्षेत्रों में रहने वाले दोस्त मित्र हैं, वो उन्होंने परवल का पेड़ नहीं देखा है, इसलिए मैंने ये वीडियो उनके लिए बनाया है कि आप परवल का पेड़ देखिए और इस प्रकार से उसकी दिल के आकार की पत्तियां होती। दोस्तों, ये जो पौधा मुझे मिला ये गंगा जी के किनारे मिला हुआ, क्योंकि इसकी खेती उत्तर भारत के जो गंगा का मैदानी भाग है वहाँ पर सबसे ज़्यादा की जाती है और तरह तरह की किस्में भी यहाँ पर पैदा की जाती हैं। परवल दो तीन तरह का आता है, किसी में धारियाँ होती हैं, कोई ऐसे प्लेन आता है। तो दोस्तों ये देखिए, ये एक इसमें धारियाँ नहीं है। ये जो परवल का पेड़ मैं आपको दिखा रहा हूँ ये बिना धारी वाला है और कहते हैं ये देसी परवल है, ये आप लोग डिसाइड कर लीजिए। आज मैं इसी परवल के औषधि फ़ायदे कौन-कौन से हैं, ये परवल खाने से हमारे शरीर को कौन-कौन से फ़ायदे मिलते हैं, डॉक्टर वैद्य चिकित्सक परवल खाने की सलाह क्यों देते हैं, इस सभी की जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगी। वीडियो को आखिरी तक ज़रूर देखिए। और दोस्तों, आप इस तरह से मार्केट में इसी परवल को ख़रीदते हैं, इसका वीडियो मैंने आपको दिखाया। आइए आपको परवल के औषधि फ़ायदे कौन-कौन से हैं और ये हमारे शरीर को बदलने में किस प्रकार से सहायता करता है, इसके सेवन से हमारे शरीर में क्या बदलाव होते हैं, पूरी की पूरी जानकारी इस वीडियो पर मिलेगी। और जो दोस्त मित्र पहली बार हमारे चैनल पर इस वीडियो को देख रहे हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक का बटन ज़रूर दबा दें दोस्तों। और आइए आपको मैं परवल के कौन-कौन से फ़ायदे हैं वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, परवल खाने का पहला फ़ायदा, इसमें बहुत ही कम कैलोरी पाई जाती है, इसलिए इसको चाहे आप जितना खाएं ना तो आपका वेट बढ़ेगा, वेट गेन नहीं होगा और आप बिल्कुल फिट रहेंगे, एकदम तंदुरुस्त। दूसरा फ़ायदा, परवल में विटामिन भरपूर मात्रा में होते हैं दोस्तों। इसमें ए, बी, सी और के विटामिन पाया जाता है। दोस्तों, ये खनिज से भी भरपूर है, copper, zinc, manganese, magnesium, sodium, iron, phosphorus, potassium और बहुत से तरह के एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है दोस्तों। इसलिए ये हमारे शरीर की बहुत सारी ज़रूरतों को पूरा करता है और शरीर को हेल्दी रखने में मदद करता है। तीसरा फ़ायदा दोस्तों, परवल फाइबर से भरपूर सब्जी है। इसके सेवन से हमारी जो आंतें हैं उनकी काम करने की क्षमता में वृद्धि होती है दोस्तों। आंतों को मजबूत बनाता है ये और कमज़ोर आंतें भी स्वस्थ होती हैं और उनके कार्य करने की क्षमता बढ़ती है और बाउल मूवमेंट जो है वो उसमें सुधार होता है। पेट ठीक प्रकार से साफ़ होने लगता है। कब्ज की समस्या में ये बहुत ही रामबाण काम करता है। परवल रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है। परवल में पाए जाने वाला विटामिन ए और विटामिन सी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं, हमारी रोगों को लड़ने की क्षमता को बढ़ा देते हैं, इसलिए शरीर हमारा सुरक्षित रहता है। परवल पांचवा फ़ायदा दोस्तों, परवल एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर सब्जी है और इसके सेवन से शरीर की पूरे शरीर की डैमेज सेल्स की रिपेयरिंग होती है। जहाँ जहाँ हमारी कोशिकाएँ डैमेज होती हैं, फ्री रेडिकल्स हो जाते हैं, वहाँ वहाँ की कोशिकाएँ शरीर से बाहर निकालने में ये मदद करता है और नई नई कोशिकाओं का निर्माण करता है, स्किन को टोन करता है, चर्म रोगों को दूर करता है। इसलिए परवल सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। परवल में विद्यमान vitamin B one, vitamin B two, vitamin C, A, E सभी महत्वपूर्ण रूप से विद्यमान है। इसके सेवन से ब्रेन के फंक्शन में सुधार होता है और रक्त प्रवाह अच्छा होता है और रक्त शुद्ध भी होता है। अम्ल एसिडिटी की समस्या समाप्त हो जाती है दोस्तों। दोस्तों, आयुर्वेदिक चिकित्सा में परवल को मूत्रवर्धक, रेचक, कब्जनाशक और हृदय टॉनिक के रूप में इसको पहचान मिली हुई है दोस्तों। इस प्रकार से परवल बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। आप विश्वास मान लीजिए, परवल की सब्जी अत्यंत ही गुणकारी होती है। दोस्तों, परवल के सेवन से जो पित्त जिनका बढ़ जाता है, उस पित्त की वजह से बुखार आ जाता है। उस बुखार को दूर करने के लिए परवल का पत्तों का जूस पीना बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, या परवल के पत्तों का काढ़ा बनाकर आप पी सकते हैं। घबराहट हो, मधुमेह की समस्या हो, डैंड्रफ हो, बालों का झड़ना या अत्यधिक शरीर में चिकनाहट हो, उसको सबको दूर करने के लिए आप परवल का सेवन कर सकते हैं। परवल की कोमल पत्तियाँ कई प्रकार के महत्वपूर्ण एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन, फ्लेवोनाइड्स से भरपूर होती हैं और इनके पत्तों का रस 10 से 20 एमएल तक पीना अमृत पीने के समान माना जाता है। दोस्तों, इसकी पत्तियाँ 20 से 25 ग्राम की मात्रा में उबाल कर पीना चाहिए। इसके सेवन से पित्त एवं कफ और वात के रोग नष्ट हो जाते हैं और जब ये तीनों समा संतुलित हो जाते हैं दोस्तों, तो आपका शरीर पूरी तरह से स्वस्थ हो जाता है। आपके शरीर में चमक आ जाएगी, आपके बाल घने होंगे, आपके आंतें स्वस्थ होंगी, आपके लीवर डिटॉक्स होगा, आपकी किडनी स्वस्थ हो जाएगी, आपके शरीर में अलग ही चमक होगी, आपके शरीर में खून बढ़ जाएगा। दोस्तों, परवल के पौधे को आप घर पर आसानी से लगा सकते हैं और इसके ताज़े पत्तों और फलों का औषधि के रूप में आप घर पर ही प्रयोग कर सकते हैं। बारिश के दिनों में परवल का पौधा आप घर पर लगा लीजिए और उसका घर पर ही आप तरह तरह से प्रयोग कर सकते हैं। परवल के पत्तों एवं फलों में बुढ़ापा को दूर करने का गुण पाया जाता है। इसकी सब्जी बनाकर खाने से बुढ़ापा दूर होता है और खोया हुआ यौवन पुनः वापस प्राप्त हो जाता है। किस प्रकार से आपको इसका सेवन करना है, किसी वैद्य या चिकित्सक से परवल के बारे में जानकारी ले लें, तब आप इसका प्रयोग करें। निश्चित रूप से परवल बहुत ही फ़ायदेमंद सब्जी है और बहुत ही गुणकारी है, बहुत ही लाभकारी है। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।